हिंदुस्तान का हाल क्या हो गया है, जी हाँ, ये बता रहे हैं कानपुर के शायर जनाब Sabir Fareedi साहब। उन्होंने शिरकत की Baghpat के All India Mushaira और कवि सम्मेलन में।
हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए। बगैर किसी तमहीद के पढ़ता हूँ, आपकी खूबसूरत समाते हैं, तमहीद की कोई जरूरत नहीं। हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए, हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए। दूर करे अपनी कंगाली, दूर करे अपनी कंगाली जो कुर्सी पर आए। हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए, हाल न देखा जाए। बंद समाज के नज़ात। कोई रहे कुटिया में किसी का आलीशान मकान है, गांधी जी के सपनों वाला हिंदुस्तान कहाँ है। कोई तो ये बतलाए कैसा प्रजातंत्र यहाँ है, कोई तो ये बतलाए कैसा प्रजातंत्र यहाँ है। देश की जनता पैदल घूमे मंत्री कार में जाए, हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए। सभी लोग शरीक हो, जरा सा एक बार तालियां बजाएं। मुझे लगना चाहिए कि आप सुन रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं कि आप बहुत गौर से सुन रहे हैं, बहुत मोहब्बतें बहुत मोहब्बतों से सुन रहे हैं, लेकिन आपकी मोहब्बतें मुझ तक भी पहुंचनी चाहिए। हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए। और ये बोल मैं आलिम शोहरत याफ्ता शायर मोहतरमा शबीना अदीब की जानिब से आप तक पहुंचाता हूँ, लाया कीजिएगा। हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए, गद्दारों का कब्जा है तो कैसे मुल्क महान बने। आओ करें वो काम के जिससे अपनी एक पहचान बने। भारत का हर रहने वाला अब टीपू सुल्तान बने, भारत का हर रहने वाला अब टीपू सुल्तान। हाल न देखा जाए वतन का हाल न देखा जाए, कैसे तुम्हें गद्दारों का कब्जा है तो कैसे मुल्क महान बने।
आओ करें वो काम के जिससे अपनी एक पहचान बने। भारत का हर रहने वाला अब टीपू सुल्तान बने। भारत का हर रहने वाला अब टीपू सुल्तान बने। देश की हर नारी अब झांसी की रानी हो जाए। हाल न देखा जाए वतन का, हाल न देखा जाए, हाल न देखा जाए। कैसे तुम्हें बतलाए किया है कितना बुरा जालिम ने। सुनिएगा हज़रत, शरीक होइए अफजल भाई। कैसे तुम्हें बतलाए किया है कितना बुरा जालिम ने, शैतान भी शर्माए ऐसा काम किया जालिम ने। एक ही बेटा था उसको भी मार दिया जालिम ने। एक ही बेटा था उसको भी मार दिया जालिम ने। अब अंधी बेवा के घर में दीपक कौन जलाए। हाल न देखा जाए वतन का हाल, आदाब, हाल न देखा जाए, हाल न देखा जाए। एक बंद और समाप्त कर लें हज़रात, उसके बाद फिर कभी आइंदा पूरा गीत पेश करूंगा। बतौर खास पेश करता हूँ, तमाम शुअरा तशरीफ फरमाए। नहीं भाई, कुछ तो विदेशी दारू पीकर मस्ती में लहराए, ऐसे भी हैं लोग जो सिगरेट नोटों से सुलगाए। चेयरमैन साहब, उनकी मोहब्बतें मुझे हासिल हो रही हैं। कुछ तो विदेशी दारू पीकर मस्ती में लहराए, ऐसे भी हैं लोग जो सिगरेट नोटों से सुलगाए। चांदी के बर्तन में कहीं पर कुत्ते खाना खाए, चांदी के बर्तन में कहीं पर कुत्ते खाना खाए, और कहीं बच्चों की खातिर माँ का तन बिक जाए। हालत।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, क्या कहने साबिर साहब, आपने गज़ल में भी अपने को तस्लीम कराया और आपने नज़्म भी जो पढ़ी वो हालात हाज़िरा के चेहरे की खराशों को पेश करके सामईन से दाद हासिल की। चंद ही शोरा और।
Baghpat में हुए शानदार मुशायरे और कवि सम्मेलन के ऑर्गेनाइज करने में अहम रोल अदा किया Baghpat नगर पालिका परिषद के चेयरमैन जनाब राजुद्दीन एडवोकेट साहब ने, जो इस मुशायरे के ऑर्गेनाइजर थे।
हम शुक्रिया अदा करते हैं जनाब कोहिनूर साहब का, साथ ही शुक्रगुजार हैं हिंदुस्तान के मशहूर और मारूफ शायर जनाब ज़िया बागपति साहब के। इन दोनों हजरात ने मुशायरे में शोरा और कवियों को बुलाने में अहम रोल अदा किया। साथ ही शुक्रगुजार हैं जनाब ज़िक्रुर रहमान साहब के, जिनकी दावत पर हम Baghpat पहुंचे और ये Mushaira कवर किया।
तो दोस्तों, ये था हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के शहर Baghpat का एक शानदार All India Mushaira, जिसे ऑर्गेनाइज किया यहाँ के चेयरमैन जनाब राजुद्दीन एडवोकेट साहब ने। उम्मीद करता हूँ ये Mushaira आपको अच्छा लगा होगा। फिर किसी शहर से किसी और मुशायरे को आप तक पहुँचाएंगे। अगर आपको और मुशायरे देखना है तो हमारे यूट्यूब चैनल को विजिट कर सकते हैं। पता है www.youtube.com/user/rocketalkmedia। अगर आप फेसबुक पर हैं तो हमें ज्वाइन कर सकते हैं। पता है
www.facebook.com/mehfil.mushaira।
मेरा मोबाइल नंबर है 9997640286। फिर किसी शहर से किसी और मुशायरे को आप तक पहुंचाऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।